हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ suji ke gulab jamun की रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत ही delicious और ये रसीले suji ke gulab jamun बनते। तो चलिए अभी इन्हें बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप दूध, एक कप चीनी, एक कप सूजी और आधा कप इसमें milk powder लिया और साथ में गार्निश करने के लिए मैंने Dry fruits लिए। चाशनी बनाने के लिए मैंने एक कप और दो कप पानी और इसी में मैंने तीन से चार इलायची डाल के रख दी फ्लेवर के लिए। दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई में एक कप दूध का और ये milk powder मैंने जो घोल के रखा था वो एक कप डाल दिया और इसमें एक चम्मच या आधा चम्मच आप इसमें घी डाल लें। दूध को गर्म करने के बाद अभी इसमें मैंने एक कप सूजी का भी डाल दिया। अभी सूजी को दूध में अच्छे से मिक्स कर देंगे और जल्दी ही सूजी दूध को एब्जॉर्ब कर लेगी। तो ये देखिए दूध को सूजी ने एब्जॉर्ब करना शुरू कर दिया। इसमें मैंने एक कप सूजी का रखा था और इसमें एक कप दूध को और एक कप इसमें milk powder का बनाया था। तो अभी इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये देखिए सूजी ने भी अच्छे से दूध को एब्जॉर्ब कर लिया और सूजी फूलनी शुरू हो गई। इस प्रोसेस में चार से पाँच मिनट लगेंगे आपको। अभी हम सूजी को थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रखेंगे दस मिनट तक। अभी देखिए चाशनी भी हम चेक कर लेंगे, ये हो गई है। चाशनी सिर्फ चिपचिपी होनी चाहिए, हमें इतनी ही ये मतलब पकानी है चाशनी। देखिए चिपचिपी बन रही है तो बस ये gulab jamun के लिए परफेक्ट है। तो ये देखिए अभी इसमें मैंने मैदा भी एक चम्मच मैदा का ऐड किया और इसमें चुटकी भर मैंने इसमें बेकिंग सोडा भी ऐड किया। सूजी का जो ये डो है अभी हम ये थोड़ा ठंडा हो गया है, मतलब ज़्यादा ठंडा भी नहीं होने देना, हल्का गर्म होगा तब हम हाथ से इसे अच्छे से मसल लेंगे। हाथ से मसलना बहुत ज़रूरी है, तभी इसकी बॉल अच्छे से बनेगी। ये देखिए तीन से चार मिनट तक अच्छे से मसलने के बाद मैंने थोड़ा सा तेल इसमें लगाया है ग्रीस करने के लिए, तो हाथों में ये चिपकेगा नहीं तो इसकी बॉल अच्छे से बन जाएगी। सूजी का डो भी अभी अच्छे से तैयार हो गया। अभी हम इसकी बॉल बनानी शुरू करेंगे, इसलिए मैंने हाथों में तेल लगा लिया बॉल बनाने के लिए। तो आप एक ही साइज़ की छोटी-छोटी बॉल बनाएं, बहुत ही इजीली क्रैक फ्री बनेगी ये। आ, अगर आपके बॉल में लग रहा है कि क्रैक आ रहे तो आप फिर से सूजी के ये डो को थोड़ा सा मसल लें। तो ये देखिए अच्छे से इसकी बॉल बननी शुरू हो जाएगी। तो गोल बॉल बनी है इसकी, तो इसका मतलब ये डो हमारा अच्छा बना। तो इसी तरह से मैंने सारी बॉल बना के रख ली। अब दूसरी तरफ हम इसे फ्राई करेंगे। इसके लिए मैंने देसी घी लिया। घी की जगह आप रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। जब तेल घी अच्छे से गर्म हो जाएगा, हाई फ्लेम पे गर्म करेंगे, फिर जब हम gulab jamun डालेंगे इसमें तब इसका फ्लेम लो कर देंगे, तभी ये अच्छे से बॉल बनेगी। तो ये देखिए हमने इसे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे लो फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करना है। तो इसी तरह से मैंने सारी सूजी की बॉल ये फ्राई कर ली गोल्डन ब्राउन, लो फ्लेम पे इन्हें फ्राई किया, तभी ये अच्छे से अंदर से अच्छे से पकेगी, नहीं तो ऐसा होगा कि बाहर से ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगी और अंदर से कच्ची रहेगी। तो इसीलिए आप इन्हें लो फ्लेम पे अच्छे से फ्राई करें।
और लगातार इसे हिलाते रहिए, ऐसा ना हो कि एक साइड से पक जाए दूसरे साइड से ये अच्छे से फ्राई ना हो। तो ये देखिए बॉल अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन इसका कलर कितना अच्छा है और मैंने टिश्यू पेपर पे निकाल के रख दिया, जो एक्स्ट्रा घी है वो टिश्यू पेपर पे लग जाएगा। और ये बॉल गर्म ही होनी चाहिए, तभी हम इसे चाशनी में डालेंगे और चाशनी जो है थोड़ी हल्की ठंडी होनी चाहिए। अब हम सूजी की बॉल को अच्छे से इसमें डुबो देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे रखेंगे, तब तक ये अच्छे से चाशनी जो है सोक कर लेगी। थोड़ी देर बाद देखिए चाशनी भी अच्छे से सोक कर ली और gulab jamun जो है बहुत ही अच्छी और सॉफ्ट बनी है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छी सॉफ्ट ही एक gulab jamun बन के रेडी हुई सूजी की। तो आप इसे बता ही नहीं सकते कि सूजी के gulab jamun है। अभी मैं gulab jamun को Dry fruits से गार्निश करूँगी। इसके लिए मैंने Pista और बादाम लिए हैं। आपके पास जो आपके फेवरेट Dry fruits हैं आप इसमें ऊपर से गार्निश कर सकते हैं। तो देखिए काफ़ी अच्छे और ये काफ़ी कम चीज़ों में ये सूजी के gulab jamun बन जाते, तो आप ये ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए काफ़ी अच्छे और सॉफ्ट ये स्पंजी gulab jamun बने हैं सूजी के। आपको ये gulab jamun की रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.